कि नमस्कार दोस्तों लाइब इस्टेडी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम जीके के पोर्शन में साइंटिपिक इंस्ट्रूमेंट्स एंड देर यूज पढ़ेंगे सबसे पहले अल्टिमीटर अल्टिमीटर से हम अल्टिट्यूड नापते हैं अल्टिट अल्टिमीटर का यूज हुआ जहां जोगरा में होता है अमीटर का यूज इलक्ट्रिक करेंट का मेजर्मेंट करने में यूज होता है अनिमो मीटर अनिमो मीटर से हम विंड का स्पीड डारेक्शन और प्रेशर नापते हैं बैरोग्राफ बैरोग्राफ से एटमस्फेरिक प्रेशर की कंटिन्यूस रिकॉर्डिंग होती है जबकि बैरोग्र से एटमस्फेरिक प्रेशर एक स्पेस्फिक टाइम पर निकाला जाता है यानि कि बैरोग्र के वल एक रीडिंग देता है एक बार में और बैरोग्राफ क प्लांट यानि कि पेड़ पौधों का ग्रोथ मेजर्मेंट किया जाता है कि इलक्ट्रोइस्कोप यह पता लगाते हैं कि किसी जगह पे इलक्टिक चार्ज है या नहीं फैथोमीटर फैथोमीटर से समंदर की गहराई ना पी जाती है यानि कि Depth of Ocean हाइग्रोमीटर हाइग्रोमीटर से हुमिडिटी एयर की या किसी भी गैस की मेजर्मेंट की जाती है लेक्टोमीटर लेक्टोमीटर से दूद की सुधता का मेजर किया जाता है लेक्टोमीटर डेंसिटी के प्रिंसिपल पर काम करता है यानि कि ये दूद की डेंसिटी को कल्कुलेट करता है पाइरोमीटर पाइरोमीटर से बहुत हाइट अंब्रेचर को मेजर्मेंट किया जाता है सेक्स्टेंट सेक्स्टेंट डिवाइस से बहुत दूर की चीजों का हाइट का मेजर किया जाता है सिस्मु ग्राफ से एर्थक्वेक की इंटेंसिटी का मेजर्मेंट किया जाता है इस फिग्मु मैनु मीटर से ब्लड प्रेसर ना पा जाता है बेंचुरी मीटर से रेट आप फ्लो आप लिक्विड का मेजर्मेंट किया जाता है बिस्को मीटर से बिस्को मीटर से बिस्कोसिटी मेजर्मेंट किया जाती है बोल्ट मीटर से दो पॉइंट के बीच का पोटेंशिल डिफरेंस मेजर्मेंट किया जाता है और हम कुछ डिवाइस के बारे में जानेंगे और उनके यूज के बारे में बाइनकुलर का यूज दूर के आपजेक्ट को मेगनिफाई करके देखने में यूज होता है कार्बुरेटर कार्बुरेटर इंटर्नल कमशन इंजन में फ्यूल और एयर को मिक्स करके इस्प्रे करता है कम्यूटेटर कम्यूटेटर इलक्टिक जनरेटर में यूज होता है कंट्रеся ν 2 और औरभय कोइट यूजे एलेक्ट्रिक करेंट के डायेक्षन को रिवर्स करने में यूज ता है एंडर स्कोप इंडर स्कोप होस्पिल में बोडी के इंटर्न फास को जाचने में यूजोता कैं तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करना भी ना बूलें और अब डेली वीडियो अफलोड होते रहेंगे इसलिए आप घंटे का बटन भी दबादें जिससे की आपको नोटिफिकेशन मिलता रहें धन्यवाद नए नए जीके के